पितृदोष समाप्त करने का सबसे पहला उपाय यह है कि आप प्रतिदिन हनुमान चालीसा का पाठ अवश्य ही करें। दूसरा उपाय यह है कि आप श्राद्ध पक्ष में श्राद्ध, तर्पण आदि अवश्य ही करें। तीसरा उपाय यह है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा सिक्कों का दान करें। ऐसा करने से पितृदोष में आपको शांति मिलेगी। प्रतिदिन सुबह शाम की आरती में कर्पूर जलाएं या कर्पूर से ही आरती करें। पांचवा उपाय यह है कि आप हर त्रयोदशी को यानी तेरस, चौदस, अमावस्या और पूर्णिमा के दिन गुड़ और घी के मिश्रण को कंडे पर यानी उपले पर, गाय के उपले पर जलाने से पितृदोष में शांति होती है। हर अमावस्या को पीपल के पेड़ पर जल चढ़ाएं और हर अमावस्या को कच्चे दूध का दान अवश्य ही करें और हर रोज स्नान के पश्चात अपने माथे पर केसर का तिलक अवश्य ही लगाएं। इससे भी आपको पितृदोष से काफ़ी राहत मिलती है। और यदि संभव हो तो आप श्रीमद् भागवत कथा का पाठ अवश्य ही कराएं, क्योंकि श्रीमद् भागवत कथा का पाठ कराने से पूर्वजों को सद्गति प्राप्त होती है और पितृदोष का यह सबसे बड़ा उपाय माना जाता है। और सबसे महत्वपूर्ण उपाय यह है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा भगवान शिव और भगवान श्री कृष्ण की आराधना करते रहें। इनसे आपको पितृदोष में काफ़ी राहत मिलती है। दर्शकों, अगर आपको हमारे द्वारा यह जानकारी अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक करें और कमेंट्स में।